अज बात करने जा रहे हैं फिजिकल कॉंटिटीज की दैमेंशन्स की तो हमारा टॉपिक रहेगा आज दैमेंशन्स ओफ फिजिकल कॉंटिटीज की होती हैं दनलेग्टमेंशन्स ओफिजिकल कॉंटिटीज 2 तेक्ज इसमwederा इसम पॉन्टमेंशन्स की तो देखें था रहे दाएं ऐसमेंटल कॉंटिटीज की दैम नेन्थ सेमॉंटमेंटल कॉंटिटीज वतिक्वाषव Length, Mass, Temperature, Time, and Electric Current, Electric Current, and Quantity of Matter, or Quality of Matter, and 2, 3, 4, 5, 7, 9, 9, 10, 10, 11, 12, and 11. तो देखिये, लेंथ की यूनिट थी मीटर, मास की ऐसा यूनिटा, पी केजी, टेंपरिशन की जो ऐसा यूनिट थी वो केलविन, इसकी सरकेंड, अन्पियर, मोल, एड लुमिनस इंदेंशनल, तब बच्चों, हम कह रहे हैं दें की लेंथ, मास, तेंपरिचर, टाइम, इले बनियुक्ति देंख के दी के अपकुंजएटों की बादे, इसन की टो, क्लीच यह दे देयंवी यस्ट के घ्ल वेंद, और लिच्टल्ड थी लिछाएं, लीच़्ेम, तो क्लीच चेप्टर आप पर चलान थी।, अबन रहा है, वक्या रहे है, और निंच्चब तो देंच इसका मतलब है, derived quantities के components होते हैं, यह fundamental quantities, इस सब को combine करकर है, ठीक है और वही आपके होते हैं, derived quantities होती हैं, तो यह इसका मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं, ऐसा बोल सकते हैं, जो fundamental quantities हैं, यही है कि हमारी पूरे वर्ल्ड की dimensions है, श्याद सबस्क्राइब लिए हम बिलें न दक्राइब लिए लेकर के लिए हम इसके से सेबस्ट से पर के लिए से सबस्क्राइब स्क्वार ब्रेकिट के लिए यह अपकी लेंग्ट है तो मास के लिए हम डिलोड करता है क्यापिटर एलफाबेट को लेंगे और यार रख रहे काभी भी आप क्यापिटर एम बत लिजेगा क्योंकि मास कर जाता है क्यों गलत हो जाएगा ठीक है तो वो दैमेंशन आफ मास इस क्यापिटर एम डैमेंशन आफ टैम्टरेचर ए जाम दीजेगा कहीं पर तो ऐसा के रिखा होता है आप तहीं मत लिखना ठीक है और कहीं पर ऐसा करते हुए यह कुछ ऐसा बनाती रहता है बुट्स में देखना आ ब्रफशन आवर देखे, देखें युणिट इसकी एम पीर थी और सकुछ डैमेंशन अच्छ एपितर QL है ट Adapt ब्रच यह इनदेगा काई कि यूनिर्फटर ऑपकी युणिट थी कंडला और रूस्क्रा जॉत्स तो यह चल रहे है आपकी physical quantity, यह fundamental quantity है सकते हो, यह चल रही है dimension by di m में दिखिंगी शॉर्ट में, ठीक है और यहां पर इसी unit भी लिख देता है ताक के आपको नहीं confuse ना रहें unit है, यूनिट है, length निए unit हो अगर दिख़ें, diversity unit की बात रहे है, diversity unit means mks system में लिर रहा है, तो तीस सब्सक्राइब करते हैं कि आपको आपको यह वाला चार्ट बनाना है कि मास के लिए आपके लिए केजी किलोग्राम और टेम्परेचर के लिए होता है केल्वीन के लिए के लिए पहुत access और टेम्परेचर के लिए बात कि लिए क्यों केजी है ऑल बनाने सहे एटिक दाने आ rulers लिएड Ready आपको एक्ष घ्र Sharples से क्यों सब्सक्राइब के लिए क्यों आपका है लियुआ अजी ही इसे अ क्यों क्पन मोरा से क्शills are people पूरी फिजिक्स में जितनी भी आपकी क्वांटिटीटीज वो सब इही से बनती है तो यही अपने आपने क्या हैं डैमेंशन से ठीक है और हमने ऐसा हमने लास्ट एक्षर निपढ़ा था फिजिक्स की जो विल्डिंग ब्लॉक्स होती है वही यही क्यों होती है आपने कोपी में हाथो हाथ नोड करना है कि अब हम चल रहें द्रैट्ट्ट गॉंटिटीज के बारे में पढ़ने तो पहरे देखो अगर हम अब बात करते हैं जड़ा डैमेंशनल फॉर्मुला क्या होता है तेको बच्छो डैमेंशनल फॉर्मूला यह वह अपने आप में द्रैमेंशन से हैं अब जो डैमेंशनल फॉर्मूला है यह उन सेवं फॉंटिटीज को छोड़कर में इस डैमेंशन दिराफॉन्टिज की बात लिया आपकर देखिए धियांटे न सब्कूछ हम बात कर लेते हैं डैंसिटी की बात कि लिए Θ मास की बात करें तो देखना है यह है आपका मास की दैमेंशन होती ही आपकी मास मुझे रूप करते हम कैबिटल M से देखिए आपको पता है मास के एक अब यह है बहुत बेंट पता है अपका मीटर में होगा मीटर को मीटर तो आपके अपने आप में अपने फंडमेंटर में यह की धैक इum हाई अपने एक लंपाई है ठीक है ठीक है तो ल to the power 3 तो बात पर रहें दरिसकी तो एम इसको हम उपर ले जा लेंगे तो यह आपको इस एक्जाम कर सकता है तो कि हम कैसे लिखेंगे इन दा तो आपको समझ में नहीं आएगी ठीक है तो देखो ध्यांसे मास के उपर कितना है मास के ऊपर पावर अपकी वन लंध की जो पावर है वहाई अपकी माइनस थी और अगर ताइम के देखा चाहिए तो आपर टी तो हही है कि दोम ऑनपर 0 लिख देंगे के दिख समझे तो इसे हम ऐसे को लेंगे, जो देंसी क्या है ऐसे क्वांटिटी है, जिसके मास में अगर हम डैमिंशन में देंगे, और लेंथ के तो जीरो भी नहीं, जीरो भी नहीं है, किसमें है, माइनस थी उसमें है माइनस 3 की लैंद्ध के सबसे है ठीके it's power minus 3 होगे time में तो यह है है नहीं Dimension में time को कोई rule नहीं है सब हो सब्सक्तर ठीके तो अब हम इसके definition लिखने जा रहे है तो आप इस example से समझढेगाइस को तो लिखेंगे हम the dimensions of मैं shortcut pe li खं़ुकूँ these dimensions of of physical quantity पावर्स पावर्स के सकते हैं या एक्सपोनेंट्स के सकते हैं जो किसी के ऊपर पावर लगना ओट्स पावर्स के ऊपर आतना सम्हें कामी में इसपोनेंट्स कावर्स या विया है जो किसी के ऊपर परो इसपोनेंट्स कामी थेНеक्से मेंदा थेन कामी में साय थे Jag मस्ट भी रेस्ट को रिप्रेजेंट करने ते कि वह मास्ट में कितनी पावर में हैं लेंथ में कितनी पावर में हैं मस्ट भी रेस्ट टू इक्सप्रेस यहां पर लिख रेस्ट अप्रच्व आप लेजएगा ठीक है तू इस्ट को कंप्रेटली एक्सप्रेस करने के लिए च्छीक है तो जल्दी से आपसे नोट कर लेंगे कीन को 끌तर हैं किसी कप्लीटिक को कौम्प्लीट्री संप्रस करने के लिए हम गरता है सदी हम अखक्जांपल की को में अपने ले ले हैं तेंशिटी ऊकौल दृ द्रहतर लेदा है back तो लास्ट में अपने एक लेहन और चुका है है हैंस देमिंशन ओफ लैंसिटी आर वन मास में वन है लंध में माइनस थी है और टाइम में सीरो है ठीक है ऐसा ही एक जैंपल और लेता है देखिए एरिया की बात करें तो एरिया होता आपका लेंट इन्टु ट्रेथ एरिया अधिंट to breathe देखिए एरिया की डायमिकर रादेनेशन क्या हुँनी जी एरिया की डायमिकर आपका लेंध लेंख वहतालने स्कार्फे करेंगा लेंख लेंगर देमिशन रादे हमें रहे किरो शा। बचोप वेट देखिए सब्सक्राइब करते हैं लेकिन आप इग्णोर किजिए इसका पेज लेजिए पदला सा ठीक है यह वाला पेज लेता है तो इसमें एक लेंथ एक लेंथ है और एक ब्रैथ है तो दो ही डामेशन है वन और तू और आप देख रहें लेंथ में आसके प बच्छोप कभी भी किसी टू-डैमेशनल अब्जेक्ट टू-डैमेशनल पड़ाया भी हमने तो हमने तो बात किये मैक्सिमम वह थी की बड़ी है वैसे रहें तो देखिए लेंथ और ब्रैथ इसका हम कभी वाल्यूम नहीं का ज़़ए इसमें वाल्यूम इस किसी का स्पे वाल्यूम नहीं गाश्य कि गया तो व्ल्ियूमम किसी का लीप फ़ी किमेशन जाबें अब तो अब तेच्छाब यह जो आपका रूम है आपका या यह जो आपका क्या है क्यों वाइड है इसमें देखिए का लेंथ होती है एक ब्रैथ होती है तो बहुत हो रहा है तो आपके पास बन जाता है तो यह आपका बहुत सारी हमने दैमेंशन पढ़ने हैं देखिए फंटामेंटल कॉंटिटी तो अपने आप में ही क्या डैमेंशन है तो आपने द्राइड कॉंटिटी को देखना है वैसे तो जब हम आप क्या करेंगे इस जितने पी चेप्टर साब पढ़ते जाएंगे तो हर एक चेप्ट प्राइड को आपकी फिजिक्स की तो हर चेप्टर में आपने एक फिजिकल कॉंटिटी पढ़नी है उसके देखके उसके निदे जितनी पी डैमेंशन से है उसमें फॉर्मिला पढ़ने आप उसका ऐसा यूनिट या इसी जिजिए वगर पढ़ने आपने फिर उसके बाद वर मनेंशन को सीखना है तो यहां पर हम कर रहे हैं यहां पर हम से डैमेंशन कैसे बनती है डराइवर्ट कॉंटिटीस का कैसे होता हूँ है कि गया पर सीखना है तो बेशिक को मैं अपको इस से लिखा दूगी बाइवग मैं खुद करेंगे घर में ठीक है Tao ओना से आए चै तो पहली सबसे बेसिक होता है फुर्णापिंटर में लेंथ आपके पहली होती है एक भात कर लेंगे ड्रैब्टेटीस की बात हो लिए आप लिख लिने है यापर सम् इंपोर्टेंट डैमेंशन आफ ड्रैब्टेटीस अफ ड्रैव्टेटीस एरिया को फॉर्मुला आपक ल और हैं जो यूनित होगी यह पढ़ लेंगे दिसीत चेप्टर हो जगा तो ऐसा ही यूनित होती है देके लेंध की है यूनित मीटर ब्रैथ की मीटर की यह को बनना सीख रहें हैं अगर आपको यूनिटी यह बतातोगे अगर आपको यूनिटी पता होगी तो आप डैमेंशन की इसली बतातोगे मीटर वैसे बढ़ना जाए दो सिंपल मीटर स्वारे इतरा आपको पटा इस था तो आप आप डानेट भी लिख सकता है अप प्रक्रतिस की एडिया आप बात करते हम वॉल्यूम की वॉल्यूम के लिख देया है हीट कि एसाइग मिनिट हो जाएगी आपकी मीटर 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 क्यूब क्या है देमिंशन अल क्या देगा ठीक है वल्यूम आगिया है मास को पता थीरह एंडेंसिटी की बात पर लिए नेंट्सें के होती होती है ρो चाहिह मास कि वॉल्यूम स्ण होता है प tenant की काशए है है उनकेवर्णी टेर नओ करागी जिर वोल्यूम लेकर wag सुर्त फॉर्ण पर केचि कारें waar तोली का कुण मैं ऐसे मत दिखेगा अच्छा नहीं लगता इट डिवाइड को आपको बन जाता है माइनस थ्री इसको भी हम ऐसे ही बोलेंगे केजी पर मीटर क्यों ठीक है मैं मास की वह है क्या ठीक है और यह है अपकी अल मेंटर आपकी लेंध की होती है और देखें पाबा की थनी है माइनस थी धियान से देखेगा फर्मले से यूनिट से डापनेश शिख गए बहुत बढ़िए अप देखें क्या करना है एक चीज़ और आप ऐसे भी रिख सकते ह मैं अब को बता है एक बन की पाब टो बन की पाब माइनस थी और ताइम में तो कुछ भी नहीं है तो टीज़ ओले सकते हैं एक लोगर जेख शड़ा तो बस बेसिती होगी आपका अपका पर करते हैं स्पीड याभी पढ़ेंगे सब कुछ पढ़ेंगे या आप चेप्टर भी पढ़ लिए ना वो हमने आपर पढ़ लेना है ठीक है और नहीं के आदभी रखना है आप लोग आगे के चक्टर से बहुत सारी कॉंटिटी जाने वाली है और उनको आपको विखुदी वन है स्पीड स्पीड वोता है वोता है दिस्टेंस अपॉन टाइंड दिस्टेंस की यूनिट की बाद करते हैं तो बन जब उपर जाएगा तो यह पर सेकिंड पर सेकिंड अब देखना है है पहले मुझे की नीचे दिख रहा है नहीं दिख रहा हैं पुरी स्क्रींशोर यह थिक पूर है अब करता है वेलआशिटी की ि lijस्प्रेंस्मेंट डिस्टेंस की ज्याज़ा प्रहों अब धुटते इस्टेंस में बनाएं सबूरा बतादा है यहां पथाज इसके बाद के चक्क्राइब पर्णा जारा है, मोशनल इन स्ट्रेट राइब, तो यूनिट की बात करता है, यूनिट होगी इसकी, दिस्प्रेशमेंट इपकी मीटर होती है, यह यू लिख रहे हैं, या रखना अपसब, ती आइंम यह लिख रहे हैं, यह दिलिखे है, हाँ मेटर की होती है capital L, second की होती है T, उपर लगा माइनस 1, L T माइनस 1, या sometimes it is also written as mask में कोई dimension नहीं है, तो mask की जो dimension हो है 0, in terms of length it is 1, in terms of time it is minus 1, ठीक है न, तो बात कर लेते हैं, velocity, velocity होता है आपका, displacement upon time, इधर कर लेस को तो बढ़िया रहा है, velocity velocity, equal to half key displacement, upon time, unit लिख लेंगे, displacement की निटर होती है, meter, time की निटर होती है, पर second, ठीक है, तो meter पर second है, और square लिख सक्टम, ठीक है, meter, second का inverse की लिख सकते हो, meter पर second ही हो लेंगे लेंगे, dimension की बात करते हैं इसकी, तो meter की dimension होती capital L, second की dimension होती capital T, power half key minus one, तो भही confused ही आगए आप लोग, देखे, velocity की unit on dimension, और split की unit on dimension, same है, है ना, लेकिन फॉर्म लगो अलगे, उसका displacement upon time, उसका distance upon time, देखे, distance और displacement दोनों ही अपने अपने लेंद है, इसलिए दोनों की unit meter होती है, time को time ही है, ठीक है, आप distance difference होता ही है, next chapter करना है, वो आप पना है रेक्रोस स्पेंश को, ठीक है, तो बात की unit on dimension सेम होती है, बस difference एक यह होता है की, बता रहते है जोगो, एक scalar quantity है, और इनमें से एक vector ठीक है, तो next का आपका velocity पढ़ लिया, और देखे, बात करने होने, हाँ, acceleration की बात है, acceleration की small case load करते थे, velocity की small v से, कुछ भी करना हो, इस बढ़ता है, देखे, acceleration आपका क्या होता है, change in velocity, change in velocity, और upon में चलता आपका, time, यह आपने आपके एक बन और फर्मिला लिदेस का, रिख से, v minus u upon t, v minus u upon t, देखे, velocity, यह है, final velocity यह है, अपकी initial velocity upon time, देखे, final velocity में से, initial velocity को minus करेंगे, तो आपकी velocity की तो बचेगी, मतलब change in velocity, जो भी आएगा आपका, वो velocity ही आएगे, ठीक है, five toffees में से, two toffees minus करो, तो three, क्या बचेगा, three, three toffees ही बचेएगी, तो velocity में से, velocity minus करके, आपका, velocity ही बचेएगी, तो देखा जाना कि unit, तो unit की बारते देंगे, तो velocity उपर जो unit होगी, वो पुरी वेलोसिटी की होगी, changing velocity में, इसकी unit upon इसकी unit, velocity की इतनी है, उपर देखो, आपको, meter per second, meter per second, upon देखे, जहां पर इतने की unit आभी, या इतने की unit आभी, आपकी meter per second है, इसकी उपर velocity ही आएगी upon time, time की unit होती है, आपकी second, तो हम ऐसा कर सकते है, इसको meter जान देखे, second की power minus one, है ना, और यह वाला one है, जब उपर जाएगा ना, अच्छो, तो यह आपका minus one होचाएगा, और minus one minus one, minus minus plus, तो यह आपका बनने का minus two आजाएगा, meter per second square, ठीक है, और dimension की बारत करेंगे, तो dimension हो तो यह T minus two, L T minus two, या, या M zero, L T minus two, ऐसे आज रखना, वो तो सिर्फ समझने के लिए है, कहीं पर use होगा, अभी जगी use होगा application में, तो ऐसा लेखे, ठीक है, तो acceleration का होगे, आपका, बात करते है, momentum का, momentum, देखो कल हमने momentum भी बढ़ाता, कुछ यादा रहे, चलो बचलो बैस को देखो तो, मैं screen देखू पहले, ठीक है, आप note करो इतना, screen तो भी पूरी आ रही आज, चलो बढ़ी जा है, आज पिर, momentum के पारे में, हमने कल बात की थी, momentum होगे, आपका, पी, पी पी कोईटू, मास, उन्तो वेलोशिटी, ठीक है, देखे, चु नेक्स्ट क्वैंटिटी हाली, भी अपनी से उपर वाली क्वैंटिटी पे डिपेंड़ कर जिए दियाँ, देखो, momentum का, हमें, यूनिट देख नह यह unit हो गया, dimensional formula को दिखना है, तो mass unit होती है भी kg, और velocity unit होती है, velocity की ध्यानस देखो, meter per second, तो kg meter per second, it is a unit of momentum, dimension की बात करता है, kg का, sorry, kg means mass, mass का dimensional capital M है, meter के लिए L, second के लिए T, P, 1-1, P-1, ठीक है, 7th, 8th quantity की बात करते हैं, अभी आपको समझ में नहीं आएगा, समझ में क्या, यहाँ परतों ऐसे भी dimension बदाना सीख रहे हैं, ठीक है, इस चक्तर में dimension बदाना सीख रहे हैं, इसके बात, जो chapters हैंगी हमारे आगे, उनमें यह सारी quantities जित्ती हैं, आपके आपके बेसिक चॉप को याद भी होनी चाहिए, वहीं से आप अगर quantity को solve कर पाएंगे, उनकी dimension solve कर पाएंगे, तो इतनी जितनी वली खाऊंगी आज, वह आप जरूर जरूर याद कर लिजेगा, रठ लेना है उसको आपने, कोई पूछे तो बिना फॉल लेके आप उसके dimension मोमेंटम होगे आपका, अब आत्रा आपका force, देखे आपके सबने बढ़ा है F equal to MA, MA यह M into A कहा होता है, यह मास into acceleration होता है, तो यूनिट की बाद करें, तो मास की जो यूनिट होती है बच्चे वो होती आपकी kg, एसलिरेशन की unit होती है, आपकी मिल्टर पर सेकेंड दियां इसलिए कम्हेंट से मतल को मेंट है मेंटर की इसलियों की मर symbi, मतल की कहेंड शेय लोगी, ना कता है, मेंटर की दियां मेंटर को 커피 sesame, तो यह कि जो अदेखे,दूस की मेंटर को भी सेकेंट अदे नोगरी कम्हेंट एक को सीनिगन देखे, अचन एक मेंटर पहले ताकि हम आगी का वो कर सकेंगे चल दिकेजी आप में जगा वाइट बोर्ड को पहले रेडी रखूंगी आप सारी कंडरीज लिख देंगे ना तो वीडियो काफी लंबी हो जा लिए तो देखके का वाइट लेडी है थीका है अब्रायम लिखते हैं आसे वीडियो चाहते लंबी नहींगी ताइम हो लगता वर्क का अपने पढ़ा होगा पोर्सक्रिस्मेंट होता है तो पॉर्सक्रिस्मेंट नहीं होता पूरा ठीके यह स्पेशल केस में होता जब जे स्टेश्में टो जैए जो है तो से बोल्ड बूले हैं तो वहीं पांक इसमें निया था ही आप फॉर्स इन्टू डिस्प्रिस्मेंट कि एडें आपकी केंटी मीटर पर सेटेंड स्कॉर्स अवे रहा बना टाल श्कने में से हैं, फोर्स इन्टो फोर्स केंड़ी अपकी केज में पर से कंद स्कृर्पियां真的 एक सने कवाध ध्यां से दिखिक है इस से तक हम फोर्स की में इससे लिए इस पंदो हम इसमीर के लिए मीटर है चला मीटर को हिजी मीटर्स धुबार botti इभना था इसमें इसमीन पमिटर वोर्स होगा थी जानको ऐना पूनधे ना races पोर्स की उडिट लिखी थी ना, इतरी पो दिखा, यह लग्स है, यह पहले वरेश्ट नहीं का सब करक्षानी करना पर एक चीज और एड करतें है, पोर्स की उडिट लिखी थी पच्चे, वो लिखी अमने केजी, मिटल परसेंटी स्क्वार, है न, और, ध्यान देना, इसको कम्बाइब फॉर्म के नहीं लिखा, इसको कम्बाइब फॉर्म के अपने नूटन लिखाऊ है, एना तो इसको कम्बाइब इतना बड़ा ना पोलाद गेजी, मिटल पर सेंटी स्क्वार, ना बोलकर, नूटन न को हम बहुत देता है, मतलं, नूटन को काला अच्छा और र एकूंग important region विल् pave वर सोने हैंशेश्टेम इसलक्त टेखना सक्टकरफ्णी हम सब्सक्रावक? मैं आग्षों मोजीं कि पोर्स एक योनिट होती है किलो ग्राम मीर्डर स्वार्ड पर सीडिंड स्क्टकरर सोले किलो म्मिल्र स्कॉर्स यह 12 स्कोर कम्बाइन फॉम में हम बोलते हैं Newton क्या बोलते हैं Newton दिनोट करता है capital M से ठीक है कम्बाइन में इतना बड़ा ना बोलते हैं Newton बोलते हैं तो दिया हम देगा kilogram meter per second square अगर हम इसकी बात करें तो इसको हम बोल सकते है Newton इतना है आपका meter मतलब Newton into meter कर रहे हैं यह Newton है force के unit into meter तो Newton meter यहां आप से कम्बाइन फॉम में kilogram meter square per second square बोल सकते हैं ठीक है dimension की बात करें अगर वर्ट की किलोग्रम की dimension है M मास मेंटर है आपका length के ML2 T-2 ठीक है अगर आपको force क्योंगे MLT-2 अपने इस L के पर 2 लागा देना है तो आपकी मज़ए अब देखे एनर्जी के है अपने एक इस दाप फॉर्म आफ वर्क है ना energy can be converted into work और work can be converted into energy तो energy होता है amount of work तो हम ऐसा हो सकते हैं SI unit क्या होगी SI unit will be same as work तो energy की होगी जो जो इसकी होते है बार्द की होते है और आप इसको simply newton meter क्या सकते हो उपर में लिख लेना पहीं पर newton meter अब देखें कि अब्र टू की क्वाटिटी तो same ही है ठीक है और एक बद देना एक बात और दिना देंगे जो बहुत जादा यूस होता है डामेंशन को बात में लितना है पर देखें इस और यहीं पर देखें देखें आप लिए रूटर मीटर और देखता है आपने बहुत सा दस्ट नहीं होगा जूल जूल भी कहता है जूल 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 डैमेंशन डैमेंशन होंगी स्कीन कि एमेल कोटी माइनस घिक है पावर की बात कर लेता है तो अगशन को के क्या अगरेती वक्तिख को हुए तो पावर इकोल भॉता हो रहा है तो पावर एकोन होटा ताइम की बेसिक में करते हैं किलोग्राम मेटर स्कूरर पर सेकेंड स्कूरर किलोग्राम मीटर स्कूरर क्यांगी अपर सेकेंड गूर्ण अब देखो अगर रेखा जाये ना तो हम इसे और देमेंशन चुम आज में करें इसके पहला कुरी अक्छी तरीकी से बोले लिए तो यह हो गया आपकी क्या आपने सिदे-सिदे लिख देना है यह लिखने आपकी किलोग्राम मीटर स्कार पर सेक्ड क्यों और उसिदे किलोग्राम मीटर स्कार पर सेक्ड क्यों पर सेक्ड को लिख सकते जूर पर सेक्ड और अब वर्ट इसके पावल उनिट अपके है वोर्ट यह बेसिक फॉम Richardo को क्यों है। बेसिक पॉलनदी्टो के तंप्स में और यह आपको लगा आउन है जूर पर सके और वार्थ तो प्रेशर की बात हाँ डैमेंशन लिए इसकी देखिए जूर पर सिकेंड और वर्क की डैमेंशन अरके ML2 T-2 ध्यान दीजेगा ML2 T-2 अपान सेकंड सेकंड की दो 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 दिया फिर T अपान में आपका ती इसको हम उपर बिल जाएंगे तो T-2 है एक पावर और जाएंगी उपर जो T-1 यह मैंनस बन उपर जाएगा तो यहां पर लिखने हो आप इसे ML2 T-3 यह आप ऐसे भी लिख सकते हैं सिंपल क्या देखिए ऐसे बत कीजिए अगर आपके यूलिट आ गई है तो आप इसे नहीं कर सकते हैं कैसे ही उणा क्या टिक कें मेंटं देखिए अपने अ क्यों कियो की वार्ट के सबसें हम स्खिए लिख comenz çıkaj सकते हैं कि हुआ सकते दो कि स्ब्सक्रीट आपना सकते हैं कि अपमें क्यों बैसिक फंड़ क१ंक्व लिए पी होए थे तो क्यों सलिकियो है अगर आधि को बार कश़वा आगई कर शे स्काइए तो हो और प्रेशो की बाढ़ करते हैं प्रेशर आप रहा नाहें पड़ करते हैं अब करें किया हो प्रेशर इक्वाध grease को ऑद को तरं स्सक्राइब यह पर पेंटगोर फोर्स होता है वह फोर्स पर फॉर्स स्क्वाइब यो पड़ जाएगा माइनस तू बन जाएगा न्यूटन पर मिट्र स्क्वाइब और अधियान देना आप लोग एक पाद न्यूटन को nov इंको तो सब्सक्राइब बन सब्सक्राइब एक मीट्र स्क्वार एक इन चाहिए को अने चरेगा- सब्सक्राइब ने में डित्री तू अहेरे दो पास को माइनस बन बने गा तो हम दारक निपेश इसको आपने सीधर सिदह बितना है के g per meter per second square इसकी unit है यह unit की प्रेशर की आगे बास मज़ में आपने यह ितने है और तो इसको आपने आपने अज़िकर आप आज आते है दार्य कर रहा है अगर आपको basic basic पता है तो आपिन को ड्राइब कर सकतना है, सिद्धे ये लिए कहें लिए होगी है, तो अप्निजन है कि केजी के लगते हैं, अपके लिए, मींटर के लिए पास है, L-1, सकिंद के लिए आपके पास है, सब्सक्राइब करते हैं अगर हम बात करते हैं अगर हम बात करते हैं सब्सक्राइब करते हैं अगर हमें है जो रावल अगर भ्रोप भाने रावां इक होर्ण हमकी ज Very मुर्णन करते हैं अगर हमें परे दो कृशाओ यह ड़िंगा लियुंद तो इस में ठाफ इख चोटा–स पार्ट पिम्त सब्सक्राइल करते हैं ओंट सब्सक्राइल है इस तो का अपना सेंटर है यह रेडियस होगी सिपफरेंस के किसी पोइंट दो पोइंट को मिलाने पर आपको मिलती रेडियस ठीक है हम ने कैंटर किया दो रेडियस की यह लिए I am यहां पर कितना एंगल है यह देख अब यह अंगल कॉन सप्टेंट कर रहा है देखो सर्कल का इतना हिस्सा इतना पाथ अपका इस सेंटर पर अंगल खर रहा हूं बाखी को उंदे रिमूब करते हैं तो हम भहेंगे तो यह नहीं गहां से पीकुछ लेंग होगी वह चलेगा हो अंपद इसको बनागए आर्क लेंथ और यहां के रेडियस तो आर्क अपों रेडियस आपका प्या आपके आता है? यहां होदा अपका एंबल अधाम से देंगे यूरित के बात कर रहा है तो यह भ तो इसमना कि कोई नहीं होती है उआ है, नहीं को डामेंशन या बेंशन या देमेंशन लास कोनगा, न उनियों प्यिश पीना से तब ihan तंचिब गंजर मोर्ऄ को पिए एक का सबस्क्राइब के ही प्रकर दिमतिधे सबादें अब spat है시否, एक का है। जाए है तो फिर एक उस्टेशिं प्रिय्यक्त प्रप्र श्काइब आपके कारें पर सब्सक्राइब इस पर नियुक्त बहुत होते में तो वहुत है क्योंआख कर दा तो फ्रिक्वेंसी यह वति आक बन आप दूर के कि एक सकндर में कितना ताइब्स में कितन संख्रों नम्बसक्रा सुख्रों वह होता आपका frequency, ठीक है, हम ऐसे बोटर में देखो धिहां से, यह formula का ऐसा है, जब आपका time, t time period लगता है, time period में कित्रे oscillation होता है, one oscillation, ठीक है, तो one second में, एक second में कित्रे होंगे, one upon t, है ना, तो यह तो हमने wave last chapter पढ़ने ही, time period, तो unit इसकी होगी, आपकी हर्च जो कहता है, वैसे, वैसे देखा थे तो one upon second, one upon second की second उपर जाएगा, तो कैसा गोलेंगे इसे, per second, per second, किसकी unit है, frequency की basic unit कहा सकते हो, ठीक है, per second, और, लेकिन आपने mostly देखी हर्च, h, e, r, t, z, ठीक है, हर्च, डैमेंशन देखें, तो 30 minus 1, क्यों पर, t to the power minus 1, electric charge, q equal to, अपने पड़ा है, प्चो, i, t, q equal to, i, t, charge equal to current into time interval, तो unit होगी, i की unit होगी, i की unit होगी, ampere, time की होगी, ampere second, dimension, ampere की dimension, a होती है, second की dimension, t होती है, और, at आपकी electric charge की dimension, जल्दी से, जल्दी इसको छाप लेंगे, हमने नोट बुक में, इसके बाद आधे, कुछ ही बचा, universal constant की बात कर देते हैं, कुछ, किक है, करो इने, दीखींगे, पहला constant लेता है, हम, gravitational constant ही से, हम बोलते है, universal gravitational constant, ये class 9th में, आपने, जब gravitational chapter पढ़ा होगा, तो वहाँ पर आपने यूस क्या हो, इसको, देखाओगा, आपने इसे, देखो, ये, ग्रेव universal gravitation motion बोलते है, इसका formula आप ऐसा है, ये, ऐसा कहांसा आएड है, हम दें कुछ ऐसा पढ़ाता है, जो gravitational force है, उसका, जो value हो दीथी, mass of, one body, mass of second body, upon, distance square, और उसके बाद आपके पदे, constant आपके ज़िए बच्चो, तो यहां से हम ने, G की value ही का लिए, देखो, इसको, इसको, mass square, ये mass, एक बड़ा mass, एक छोटा mass, इजहां से दिखेंगे, capital G की value ही की value ही, force into distance square, upon mass into mass, दो mass, आप इसको simply mass square लिए लिए, लेकिन मैंने इसलिए नहीं लिए लिगा है, एक body का mass है, और ये, दूसरा वाला mass, किसी दूसरी body का mass है, जिन दोनों के बीच के लगने वाला gravitation force है, तो जल्दी से उनकी unit करेंगे हम, तो unit होगी, आपकी force unit कितनी होती है, newton, distance unit होती है, अपकी meter, तो meter square अपर, upon mass into mass, kg into kg, kg square, तो देखो, simple अगर बनाए, इसको, newton, meter square, upon में जोबी होगा, पर kg square के दिखेंगे, पर kg square, ठीके, dimension बनाना बहुत हीजी है, आपको आपको जागी है, newton की कितनी होती है, newton की unit है, आपकी force की force की dimension कितनी होती है, बच्चो, जादर गोगा आपको, mlt minus 2, meter की कितनी होती है, l, और l के उपर लगा है, 2, kg की होती है, अपकी m, यहाँ पर m के उपर लगा है, minus 2, अभी dimension पुरी नहीं बनी है, पूरा solve रहना है, m दो यहां पर है टू और प्लस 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 होता है तो एल क्यों हो जाएगा और टी एक ही बार तो आपका ऐसी आज़ेगा क्यों कोई कंफ्यूजन हुआ आप लोगों को तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लेगी ठीक है तो आगे देखें प्लाइंक बाद करते हैं यह प्लाइंक कॉंस्टेंट कहां पर आता है जब इस बार आप क्लास 11 पी जो केमिस्ट्री पढ़ेंगे तो उसमें आप यह फिर 12 पी चेप्टर पढ़ेंगे वहां की प्लाइंक क्वंटम थियोरी वगरा आईंगी ठीक है तो प्लाइंक को हमारे सैंटिर्स दुआ करते दे तो ऐसा बोलते है कि जौप लिए संसी जो एरेडी कि आ रहा है वागो इसके फॉर्म में आ खुर्च शॉटए पैकेट की फॉर्म में वहाला है और उसमें एंप्की जो एनर्जी हो थी नूद्ट है एके एच नियू आपकी है फ्रिट्वेंसी ए तो यह एच जो है आपका तो एनर्जी यूनियटी की बात करता है यूनियटी की जूल और अपोन में देखिए एक गजी लुड़ी यूनियटी की घर्जी भी होती है ऐसे तो पर सकिन्द आप दच्छों दोको यह फर सकिन्द आपको पर सकिन्द है जब यह माइनस नों उपर जाएगा तो यह आपका में लेगा प्लस में और यह बंगेगा आपका Joule second simple ठीक है? Joule second डेमेंशन की बाद कर्या पर देको फॉर्मले से यॉनिट से ऊपके देमेंशन बंजाती है ठीक है? पहले दिमेंशन आपके ML2 T-2 पहले देखनें आप कहा पे लिखिये, सकेंड की ओती है T, इसको अच्छे से बोकरेगे तो M L2, देखो एक पाँ माइनस 2, 1-1, एक तो है माइनस 2 और एक पे उपर कुछ नहीं है, मतलब 1 है सिले, तो माइनस 2 प्लस 1, माइनस 2 उता है, तो T-1 उता है, तो एक प्लाइग मोंस करींगे पॉस्कूर विडियो आर लोड कर लो, बच्छो, आपने नोड कर लिया होगा, इस लास्ट वच्छी है, बोल्जमांस कॉंस्टंट, तो बोल्जमांस कॉंस्टंट, आप पढ़ेंगे, के मिस्क्री में पढ़ना है आपने, स्टेट अफ मैंटर स्वालिश में लग पूरा तो आप रोट कर लेंगे से अररची अपॉन टेमपरेचर यूनेट की बात करें तो अररची की इनट होती है आपकी जूल देखों बेसिक में नहीं रिख रहे हैं बेसिक में यह आपती है है किलोग्राम मीटर स्कॉर कर से के स्कॉर ही कहा है तो इन को इसको तो डिख रहे हैं क्योंकि अपने याद हो गई है क्योंकि क्यों सब्सक्राइब कर दो तो मदो यह तो ऑंको यह चुका है केल्विन की डामेंशन सिंपल आपकी के थी के के पर मैंनस वर और यह बंदिल आपकी डामेंशन ऑफ बोर्जबार गॉंस्टेंट ठीक है तो यह वाला टॉपिक जो है बच्चो यहीं पर खितम करते हैं अमने आपको कुछ क्वेस्चन्स दोंगी ठीक है उससे आपको